हेलो दोस्तों, latest exam gk में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी पर आधारित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म कब हुआ? सही उत्तर चुनिए। विकल्प है 1880 ईस्वी, 1882 ईस्वी, 1884 या फिर 1886 ईस्वी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म कब हुआ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कब हुआ? 1884 ईस्वी में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म हुआ। अगला प्रश्न देखिए, हिंदी साहित्य के काल विभाजन में आदि काल को वीर गाथा काल नाम किसने दिया था? विकल्प देखिए, रामकुमार वर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नागेंद्र या फिर रामचंद्र शुक्ल जी। तो सबसे पहले देखिए आदि काल को आदि काल नाम किसने दिया था? पहले तो हम ये समझते हैं आदि काल को आदि काल नाम किसने दिया था? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने आदि काल को आदि काल नाम दिया था। परंतु आदि काल को वीर गाथा काल नाम किसने दिया? तो यह रामचंद्र शुक्ल जी ने दिया। अब इसको याद कैसे रख सकते हैं कि भी राम जी क्या थे? वीर थे। ठीक है, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो। अब दोस्तों जो मैं बताने जा रहा हूं आप इसे नोट जरूर कर लीजिएगा। आदि काल को वीर गाथा काल नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने दिया था तथा इन्होंने भक्ति काल को पूर्व मध्य काल की संज्ञा दी थी और इन्होंने रीति काल को रीति काल को उत्तर मध्य काल कहा था और इन्होंने आधुनिक काल का नाम क्या रखा था? गद्य काल। क्या रखा था? गद्य काल। ठीक है, ये आप अच्छे से याद रख लीजिएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आदि काल, जिसका नाम है वीर गाथा काल, का समय 1050 से 1375 विक्रमी संवत माना है तथा भक्ति काल जो कि पूर्व मध्य काल से संबंधित है उसका समय 1375 से 1700 विक्रमी संवत और रीति काल जो कि उत्तर मध्य काल है 1700 से 1900 विक्रमी संवत तथा आधुनिक काल जिसे गद्य काल की संज्ञा दी गई है वह संवत 1900 से अब तक है। और दोस्तों इतिहास ग्रंथ में कुल कितने वर्षों का वर्णन किया है? तो इसमें 900 वर्षों का वर्णन किया गया है। और दोस्तों यह साहित्य ग्रंथ लगभग 122 रचनाओं पर आधारित है, महत्वपूर्ण है, आप इसे नोट जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों इनके इतिहास ग्रंथ का नाम हिंदी साहित्य का इतिहास था जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिखा गया था। और दोस्तों यह पहला ग्रंथ था जो विधेयवादी पद्धति पर लिखा गया था। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपसे पूछा जाएगा कि बताएं ऐसा कौन सा इतिहास ग्रंथ है जो विधेयवादी पद्धति पर लिखा गया है, तो वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ग्रंथ है। अब जो प्रश्न करने जा रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न इस बार मास्टर कैडर एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने भक्ति काल को दो भागों में बांटा है। पहला है निर्गुण धारा तथा दूसरा है सगुण धारा। और दोस्तों इसमें से एक प्रश्न लास्ट टाइम एग्जाम में पूछा भी गया है। और निर्गुण काव्य धारा को आगे इन्होंने और दो भागों में बांटा है। पहला है ज्ञानाश्री, याद कर लीजिएगा इसे, बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरा है प्रेमाश्री। और दोस्तों प्रेमाश्री और ज्ञानाश्री इन दोनों के नाम भी अलग-अलग हैं। जैसे ज्ञानाश्री शाखा को संत काव्य धारा भी कहा जाता है तथा प्रेमाश्री को सूफी काव्य धारा भी कहा जाता है। और अगर हम बात करते हैं सगुण काव्य धारा की, तो इन्हें भी दो भागों में बांटा गया है। पहला है रामाश्री तथा दूसरा है कृष्णाश्री।
जिसमें कृष्ण की भक्ति का जिक्र किया गया है तथा रामाश्री में राम भक्ति का वर्णन किया गया है। और अगर इनमें बात करें महत्वपूर्ण कवियों की, तो रामाश्री शाखा में जो महत्वपूर्ण कवि हैं वो हैं तुलसीदास जी और कृष्ण काव्य धारा के अंदर सूरदास महत्वपूर्ण हैं। और जब बात करते हैं ज्ञानाश्री संत काव्य धारा की, तो इसमें कबीर जी महत्वपूर्ण कवि हैं तथा प्रेमाश्री में मलिक मोहम्मद जायसी बहुत महत्वपूर्ण कवि हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का नहीं है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इसमें से एक प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर बन सकता है। यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक काव्य चुना हुआ गुलदस्ता है। भारत का लोकनायक वही है जो समन्वय कर सके। आधुनिक काल में गद्य काल का आविर्भाव सबसे प्रधान साहित्य घटना जान पड़ती है। अपने पौरुष से हताश जाति के लिए भगवान की भक्ति और करुणा की ओर ध्यान ले जाने के अतिरिक्त दूसरा कोई और मार्ग ना था। तो देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो कथन नहीं है वह है भारत का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय कर सके। तो यह कथन हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है, बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसे याद जरूर करिएगा। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जो तीनों कथन दिए गए हैं इन्हें भी अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कितने ग्रंथों के आधार पर आदि काल को वीर गाथा काल नाम दिया था? महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस तरह का प्रश्न आपको दोस्तों कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। तो कितने ग्रंथों के आधार पर आदि काल को वीर गाथा काल नाम दिया था? तो यह बारह ग्रंथों के आधार पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गाथा काल नाम दिया था। किसे? आदि काल को। अगला देखते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ में अंतिम रूप में किस काल का विवेचन किया है? छायावाद का, प्रगतिवाद का, प्रयोगवाद या फिर नई कविता का? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो सही उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ में अंतिम रूप में छायावाद का विवेचन किया था। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किस कवि को हिंदी का प्रथम कवि माना है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का प्रथम कवि चंद्रवरदई को माना है और चंद्रवरदई जी की रचना थी पृथ्वीराज रासो, जो कि एक वीर काव्य था और इन्होंने इसे हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी माना है। और अगर हम बात करें सरहपा की, तो सरहपा को हिंदी का पहला कवि राहुल सांकृत्यायन जी ने माना है तथा स्वयंभू को डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने तथा शालिभद्र सूरी को डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त जी ने पहला कवि माना है। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो काव्य की उत्पत्ति किससे मानी है? आईएमपी प्रश्न है दोस्तों, इसे बिल्कुल भी इग्नोर मत करना, एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। क्या इन्होंने रासक शब्द से रासो शब्द की उत्पत्ति मानी है, राजसूय शब्द से, रसायन से या फिर रासियस शब्द से? सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? आचार्य शुक्ल ने रासो शब्द की उत्पत्ति किससे मानी है? तो इन्होंने रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन शब्द से मानी है। महत्वपूर्ण प्रश्न था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस काव्य को हिंदी का पहला महाकाव्य और इसके अंतर्गत रचनाकार को हिंदी का पहला महाकवि माना है? तो इन्होंने किसे माना है? पृथ्वीराज रासो को पहला ग्रंथ माना है और चंद्रवरदई को पहला कवि माना है। और दोस्तों इसी के साथ देखिए संदेश रासक रचना है अब्दुल रहमान की लिखी हुई है। पद्मावत मोस्ट इंपोर्टेंट है जो कि जायसी जी के द्वारा लिखा गया काव्य है। परमाल रासो जगनिक के द्वारा लिखा गया खंड काव्य है। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की एकमात्र कहानी, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। लाल पान की बेगम, ग्यारह वर्ष का समय, खेल या फिर बिप्तगा, कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? सही आंसर चुनिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की एकमात्र कहानी कौन सी है? ग्यारह वर्ष का समय।
अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल काशी नागरी प्रचारणी सभा के लिए हिंदी शब्द सागर के निर्माण के लिए कब नियुक्त हुए? विकल्प है 1902 ईस्वी, 1903 ईस्वी, 1904 या फिर 1905 ईस्वी में। आचार्य रामचंद्र शुक्ल काशी नागरी प्रचारणी सभा के लिए हिंदी शब्द सागर के निर्माण में 1905 ईस्वी में नियुक्त हुए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना चिंतामणि में कितने निबंध संग्रह हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, 15, 16, 17 या फिर 18। क्या उत्तर हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना चिंतामणि में कितने निबंध संग्रह हैं? तो यह 17 निबंध संग्रह हैं। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की रचना चिंतामणि भाग 2 में कितने निबंध हैं? विकल्प है 17, 19, 21 या फिर 23। क्या सही उत्तर हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना चिंतामणि भाग 2 में कितने निबंध हैं? तो यह 21 निबंध हैं। अगला प्रश्न देखिए, चिंतामणि भाग 3 के संपादक कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, doctor Kusum Chaturvedi, doctor Om Prakash Singh, doctor Namvar Singh या फिर आचार्य शुक्ल जी। चिंतामणि भाग 3 के संपादक थे डॉक्टर नामवर सिंह। विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। इन्होंने यह संपादन 1983 ईस्वी में किया था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ग्रंथ हिंदी साहित्य का इतिहास पहले किस नाम से प्रकाशित हुआ था? विकल्प है हिंदी साहित्य का विकास, हिंदी साहित्य का अध्ययन, हिंदी साहित्य का विवेचन या फिर हिंदी साहित्य का विश्लेषण। हिंदी साहित्य का इतिहास पहले किस नाम से प्रकाशित हुआ? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार tgt pgt परीक्षाओं में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प अ, हिंदी साहित्य का विकास नाम से इसका प्रकाशन हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल ने किस पत्रिका का संपादन किया था? विकल्प है नागरी नीरद, आनंद कादम्बनी, इंदु या फिर मर्यादा। सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो इन्होंने आनंद कादम्बनी नाम की पत्रिका का संपादन किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, आचार्य शुक्ल जी का जन्म कहाँ हुआ था? विकल्प है कोहरीपुर जौनपुर में, लहमी बनारस, अगोना बस्ती या फिर चिरगांव झांसी में। सही उत्तर चुने, क्या उत्तर हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो यह अगोना बस्ती में इनका जन्म हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की एकमात्र कविता भारत और बसंत किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? रेयरेस्ट प्रश्न है दोस्तों, इसे अच्छे से याद कीजिएगा। विकल्प है नागरी नीरद, आनंद कादम्बनी, इंदु या फिर मर्यादा में। सही उत्तर चुने, क्या उत्तर हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की एकमात्र कविता भारत और बसंत आनंद कादम्बनी पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। आचार्य शुक्ल जी की एकमात्र कविता कौन सी थी? भारत और बसंत। ठीक है, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस काव्य ग्रंथ से सूफी आख्यान काव्य की खंडित परंपरा की समाप्ति मानी है? आईएमपी प्रश्न है दोस्तों, शेख नबी की ज्ञानदीप रचना से, जायसी की पद्मावत से, मंझन की मधुमालती से या फिर नूर मोहम्मद की अनुराग बांसुरी से। सही उत्तर चुने, क्या उत्तर हो जाएगा? आचार्य शुक्ल ने किस काव्य ग्रंथ से सूफी आख्यान काव्य की खंडित परंपरा की समाप्ति मानी है? तो यह नूर मोहम्मद की अनुराग बांसुरी से मानी है। दोस्तों इसमें से बहुत सारे प्रश्न बन गए हैं, आप अच्छे से याद रखिएगा। शेख नबी की रचना क्या है? ज्ञानदीप। जायसी की पद्मावत तथा मंझन की मधुमालती रचना है तथा नूर मोहम्मद की रचना कौन सी है? अनुराग बांसुरी। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल की एकमात्र कहानी 11 वर्ष का समय कब प्रकाशित हुई? आईएमपी प्रश्न है, 1902 में, 1903 ईस्वी, 1904 या फिर 1905 ईस्वी में। सही उत्तर चुने, सही उत्तर क्या हो जाएगा? आचार्य शुक्ल की एकमात्र कहानी 11 वर्ष का समय कब प्रकाशित हुई? तो यह 1903 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की प्रारंभिक शिक्षा किस भाषा में हुई? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अंग्रेजी में, संस्कृत में, उर्दू फारसी में या फिर हिंदी में। सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की प्रारंभिक शिक्षा किस भाषा में हुई थी? तो यह फारसी उर्दू भाषा में हुई थी। आचार्य शुक्ल हिंदी साहित्य में मुख्यतः किस प्रकार के साहित्यकार हैं? विकल्प है उपन्यासकार, आलोचक, कहानीकार या फिर निबंधकार। सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य में मुख्यतः किस प्रकार के साहित्यकार हैं? तो ये प्रसिद्ध निबंधकार हैं। अगर आपको प्रश्न आता है कि बताएं इनमें से प्रसिद्ध निबंधकार कौन है, तो वहां अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल आता है तो आंख बंद करके आप उत्तर लगा सकते हैं। और दोस्तों इनके चिंतामणि भाग दो जो कि 1945 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था और इसका संपादन आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी के द्वारा किया गया था। इसमें तीन महत्वपूर्ण निबंध हैं, उसे आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। पहला है काव्य में प्रकृति, मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, और यह 1922 ईस्वी में लिखा गया था। काव्य में प्रकृति दृश्य कब लिखा गया था? 1922 ईस्वी में लिखा गया था। तथा दूसरा है काव्य में रहस्यवाद, काव्य में रहस्यवाद, और यह इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिखा था। तथा अंतिम है काव्य में अभिव्यंजनावाद, मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों ये तीनों के तीनों। और काव्य में अभिव्यंजनावाद 1935 ईस्वी में लिखा था। आप ये प्रश्न अच्छे से कीजिएगा क्योंकि एग्जाम में ये एग्जैक्टली ऐसे ही पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जीवनी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जीवन एवं कृतव्य किसकी रचना है? विकल्प है राजमल बोहरा, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, चंद्रशेखर शुक्ला या फिर कुसुम चतुर्वेदी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जीवन एवं कृति किसकी रचना है? सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर जाएगा विकल्प स, यानी कि सी, चंद्रशेखर शुक्ल जी ने आचार्य रामचंद्र शुक्ल जीवन एवं कृतव्य रचना लिखी थी। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की जीवनी चिंतामणि चिंतक आचार्य रामचंद्र शुक्ल नाम से किसने लिखी थी? विकल्प है राजमल बोहरा, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, चंद्रशेखर शुक्ल या फिर कुसुम चतुर्वेदी। चिंतामणि चिंतक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जीवनी किसने लिखी थी? तो यह राजमल बोहरा जी ने लिखी थी। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास कब लिखा? तो यह सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिखा गया था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचनात्मक रचना गोस्वामी तुलसीदास का रचना काल है। विकल्प है 1923, 1929, 1924 या फिर 1935। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचनात्मक रचना, इसे याद रखिएगा कौन सी है? गोस्वामी तुलसीदास, और इसका रचना काल क्या था? तो यह है 1923 ईस्वी था। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने जायसी ग्रंथावली का संपादन कब किया? विकल्प है 1923, 1929, 1924 या फिर 1935 ईस्वी में। सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जायसी ग्रंथावली का संपादन कब किया? तो यह है 1924 ईस्वी में इन्होंने जायसी ग्रंथावली का संपादन किया। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भ्रमर गीत सार ग्रंथावली का संपादन कब किया? विकल्प है 1923, 1929, 1924 या फिर 1935 ईस्वी में। सही उत्तर बताएं क्या हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने भ्रमर गीत सार ग्रंथावली का संपादन कब किया? तो यह है 1924 ईस्वी में इन्होंने भ्रमर गीत सार ग्रंथावली का संपादन किया था। अगला प्रश्न देखिए, चिंतामणि भाग एक का रचना काल है। विकल्प है 1945, 1939, 1940 या फिर 1935 ईस्वी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, चिंतामणि भाग एक का रचना काल क्या है? इससे पहले मैं आपको कुछ इसके बारे में बता देता हूं। दोस्तों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का निबंध संकलन चिंतामणि चार भागों में प्रकाशित हुआ। यह पहले उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ, दूसरा 1945, तीसरा उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में तथा चौथा 2003 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। अगर हम बात करें इनको प्रकाशित करने की तो उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में आचार्य शुक्ल जी ने इसको प्रकाशित किया तथा 1945 ईस्वी में आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी के द्वारा प्रकाशित किया गया था और इसमें तीन निबंध थे। और जब बात करें उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी के पहले चिंतामणि भाग की तो इसमें सतारह निबंध थे। महत्वपूर्ण है, आप इसे याद रखिएगा।
और तीसरा उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, जिसे डॉक्टर नामवर सिंह द्वारा प्रकाशित किया गया था, इसमें 21 निबंध शामिल थे। तथा चौथा कुसुम चतुर्वेदी तथा ओम प्रकाश जी के द्वारा प्रकाशित किया गया था, जिसमें आचार्य शुक्ल जी के सैंतालीस निबंधों का संकलन इसमें किया था। चिंतामणि भाग एक आचार्य शुक्ल जी के ही द्वारा संपादित किया गया था और इसमें विचार वीथी नाम से आचार्य शुक्ल जी के निबंधों का संग्रह प्रकाशित हुआ, जिसमें इसमें इन्होंने मनोविकार संबंधी निबंध लिखे थे। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। चिंतामणि भाग एक का रचना काल है विकल्प नंबर बी उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी। अगला प्रश्न देखिए, चिंतामणि भाग दो का रचना काल है 1945, 1939, 1940 या फिर 1935 ईस्वी। चिंतामणि भाग दो का रचना काल, चिंतामणि भाग दो को प्रकाशित आचार्य विश्वनाथ प्रसाद जी के द्वारा किया गया था और यह 1945 ईस्वी में किया था तथा इसमें तीन निबंध प्रकाशित किए। काव्य में प्रकृति दृश्य 1922 ईस्वी में, काव्य में रहस्यवाद उन्नीस सौ उनतीस तथा काव्य में अभिव्यंजनावाद 1935 ईस्वी में प्रकाशित किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के ग्रंथ रस मीमांसा का संपादन किसने किया? विकल्प है डॉक्टर कुसुम चतुर्वेदी, डॉक्टर ओम प्रकाश सिंह, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र या फिर डॉक्टर नामवर सिंह। सही उत्तर चुनिए, क्या हो जाएगा सही उत्तर इसका? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के ग्रंथ रस मीमांस का संपादन आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी के द्वारा संपादित किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने द यूनिवर्स का हिंदी अनुवाद किस नाम से किया? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, बहुत कम ये आपको किसी भी बुक में मिलेगा। कल्पना का आनंद, रस मीमांसा, विश्व प्रपंच या फिर बुद्धि चरित। सही उत्तर चुनिए, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? द यूनिवर्स का हिंदी अनुवाद रामचंद्र शुक्ल जी ने किस नाम से करवाया? तो यह है विश्व प्रपंच नाम से इन्होंने अनुवाद करवाया था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार वीर गति के रूप में सबसे पुरानी पुस्तक कौन सी है? सही उत्तर चुनिए, कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? खुमान रासो, बीसलदेव रासो, पृथ्वीराज रासो या फिर परमाल रासो।
सही उत्तर चुनिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार वीर गति के रूप में सबसे पुरानी पुस्तक इन्होंने बीसल देव रासो मानी है। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल ने किसके बारे में कहा था कि इनकी भाषा ललित एवं सानुप्रास होती थी? विकल्प है चिंतामणि, केशवदास, पद्माकर या फिर मतीराम। सही उत्तर चुनिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किसके बारे में कहा था कि इनकी भाषा ललित व सानुप्रास थी? तो यह चिंतामणि जी के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था। और दोस्तों आचार्य शुक्ल जी ने चिंतामणि को रीतिकाल का प्रवर्तक भी माना है। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल ने किन के बारे में कहा कि इनका एक एक दोहा साहित्य के लिए एक एक रतन माना है? विकल्प है वृंद कवि, बिहारी, गिरधर, कवि राय या फिर बनवारी। सही उत्तर चुने, सही उत्तर क्या हो जाएगा? आचार्य शुक्ल जी ने किनके बारे में कहा कि इनका एक एक दोहा साहित्य का एक एक रतन है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प बी, बिहारी जी के बारे में इन्होंने ये कहा था। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किनके बारे में कहा कि इनका सच्चा कवि हृदय था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता ही जाता है ये। चिंतामणि, केशवदास, पद्माकर या फिर मतीराम। सही उत्तर चुनिए। आचार्य शुक्ल ने किनके बारे में कहा कि इनका सच्चा कवि हृदय था? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प डी, मतीराम जी के बारे में इन्होंने ये शब्द कहे थे। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल ने किनके बारे में कहा कि इनके वीर रस के उद्धार सारी जनता के हृदय की संपत्ति थे? महत्वपूर्ण प्रश्न है। विकल्प है भूषण, पद्माकर, मतीराम या फिर सेनापति। सही उत्तर चुनिए, क्या सही उत्तर हो जाएगा? वीर रस के उद्धार सारी जनता के हृदय की संपत्ति हुए आचार्य शुक्ल जी ने ये किसके बारे में कहा था? तो यह भूषण जी के बारे में कहा था और ये रीति काल के एकमात्र वीर रस के कवि थे। अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने किस कवि को हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि माना है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भूषण को, पद्माकर को, मतीराम को या फिर सेनापति को। सही उत्तर चुने। आचार्य शुक्ल ने किस कवि को हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि माना है? तो यह भूषण जी को इन्होंने हिंदू जाति का प्रतिनिधि कवि माना है।
अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल ने किस कवि के बारे में कहा है कि छंद शास्त्र का इनका सविशद निरूपण और किसी कवि से नहीं किया? विकल्प देखिए, भिखारी दास, सुखदेव मिश्र, कविदेव या फिर श्रीपति। सही उत्तर चुने, क्या सही उत्तर हो जाएगा? आचार्य शुक्ल जी ने किसके बारे में कहा था कि छंद शास्त्र का इनका सा विशद निरूपण किसी और कवि ने नहीं किया? तो इसका सही उत्तर जाएगा विकल्प बी, सुखदेव मिश्र जी के बारे में इन्होंने ये शब्द कहे थे। अगला प्रश्न देखिए, ये आचार्य और कवि दोनों रूप में हमारे सामने आते हैं। आचार्य शुक्ल का यह कथन किसके लिए था? महत्वपूर्ण प्रश्न है, भिखारी दास, सुखदेव मिश्र, कविदेव या फिर श्रीपति। सही उत्तर चुनिए, क्या सही उत्तर हो जाएगा? आचार्य और कवि दोनों रूप में हमारे सामने ये आते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का यह कथन किसके बारे में था? तो यह सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी, कवि देव जी के बारे में इन्होंने ये शब्द कहे थे। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किन के बारे में कहा कि रीति काल के कवियों में यह बड़े ही प्रगल्भ और प्रतिभा संपन्न कवि थे, इनमें कोई संदेह नहीं है। विकल्प है भिखारी दास, सुखदेव मिश्र, कविदेव या फिर श्रीपति। सही उत्तर चुनिए, सही उत्तर क्या हो जाएगा? आचार्य शुक्ल जी ने ये शब्द किनके बारे में कहे थे? तो ये शब्द इन्होंने कवि देव जी के बारे में कहे थे। अगला प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल ने यह किनके बारे में लिखा कि ऐसा सर्वप्रिय कवि इस काल के भीतर बिहारी को छोड़कर दूसरा नहीं हुआ। इनकी रचना की रमणीयता ही इनकी सर्वप्रियता का एकमात्र कारण है। तो सही उत्तर चुनिए, विकल्प है चिंतामणि, केशवदास पद्माकर या फिर मतीराम। क्या सही उत्तर हो जाएगा? आचार्य शुक्ल जी ने ये शब्द किनके बारे में कहे थे? तो ये शब्द इन्होंने पद्माकर जी के बारे में कहे थे। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सी पंक्ति आचार्य शुक्ल की नहीं है? विकल्प है, यदि प्रेम स्वप्न है तो श्रद्धा जागरण है, दुख सबको मांझता है, बैर क्रोध का आचार या मुरब्बा है, परिचय प्रेम का प्रवर्तक है। सही उत्तर बताएं, क्या हो जाएगा? आचार्य शुक्ल जी की ये इनमें से कौन सी पंक्ति नहीं है? इसका उत्तर करने से पहले आप एक प्रश्न देख लीजिए। इनका एक महत्वपूर्ण निबंध है, कविता क्या है।
बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इस बार ये एग्जाम में पूछा जा सकता है और यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का सबसे लंबा सैद्धांतिक निबंध है जो कि 1909 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित किया था। तो दोस्तों आते हैं हमारे प्रश्न पर, इनमें से कौन सी पंक्ति आचार्य शुक्ल की नहीं है? तो सही उत्तर बताएं क्या हो जाएगा। इसका सही उत्तर है विकल्प बी, दुख सबको मांझता है। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की पंक्ति नहीं है। अगर आपको ये पता है कि ये किसकी पंक्ति है तो आप इसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। दुख सबको मांझता है ये पंक्तियां किसने कही थी। आज के सेशन का अंतिम प्रश्न देखिए, आचार्य शुक्ल जी का निधन कब हुआ था? महत्वपूर्ण प्रश्न है। विकल्प है उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इक्यालीस या फिर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। सही उत्तर चुने, क्या हो जाएगा? आचार्य शुक्ल जी का निधन कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ इक्यालीस ईस्वी में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का निधन हुआ था। तो दोस्तों ये थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। उम्मीद है अब आपको कहीं और से कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों अगर वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।